हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel online coaching tips में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे झारखंड सहायक अध्यापक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त का एक नया अपडेट आ चुका है वेतनमान पेंशन और कल्याण कोष को लेकर, जो कि एक नया अपडेट आ चुका है। आज की इस वीडियो में डिटेल्स में आपको जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। यानी कि पारा शिक्षकों का होगा पचहत्तर हज़ार भुगतान, ठीक है। तो दोस्तों पूरा डिटेल्स में आपको जानकारी देता हूँ, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से जरूर कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ऑन नोटिफिकेशन को ऑन कर, ताकि इस तरह जो भी अपडेट आएगा आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा, वो भी सबसे पहले। तो देखते हैं कि पारा शिक्षकों के लिए कल्याण कोष को लेकर क्या अपडेट आया है, उस अपडेट पर आपको ले चलते हैं। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, दिया गया है कि कल्याण कोष के ब्याज से रिटायर पारा शिक्षकों का होगा पचहत्तर हज़ार तक भुगतान, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडलाइन में आपका दिया गया है कि कल्याण कोष के वर्तमान प्रस्ताव पर नहीं बनी सहमति, बैठक में सर्वसम्मति से लिया गया निर्णय हुआ लागू, ठीक है। तो देखते हैं पूरा डिटेल्स में क्या जानकारी दिया गया है कि समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पारा शिक्षकों को बीआरपी, सीआरपी तथा कस्तूरबा बालिका विद्यालयों के शिक्षकों के लिए कल्याण कोष एवं बीमा का लाभ देने को लेकर बुधवार को झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद में बैठक हुई। परिषद के प्रत्याशी और पदाधिकारी जयंत मिश्रा की अध्यक्षता में विभिन्न संघों के प्रतिनिधिमंडल के साथ हुई इस बैठक में बताया गया कि कल्याण कोष के वर्तमान प्रस्ताव पर सहमति नहीं दी गई है। इसके बाद बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि कल्याण कोष में सभी का अंशदान शून्य रहेगा। बताया गया कि अंशदान अधिक एवं लाभ कम होने के कारण ही परियोजना परिषद द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन को सहमति नहीं दी गई। झारखंड सहायक संघर्ष मोर्चा के अनुसार इस पर सहमति बनी है कि कल्याण कोष के कॉर्पस फंड के रूप में प्राप्त 10 करोड़ रुपए की राशि से प्राप्त ब्याज से 31 मार्च 2024 तक सेना सेवानिवृत्त एवं मृत पारा शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों में बराबर विभाजित कर दिया जाए, ठीक है। यानी कि जो आपका फंड से जो मिला गया है 10 करोड़ रुपये, उसको जो उस राशि को जो है कि ब्याज से इकतीस मार्च इकतीस मार्च को जो है कि आपका सभी पारा शिक्षकों एवं मृत पारा शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों से जो कि बराबर विभाजित कर दिया जाए। साथ ही उक्त राशि मृत कर्मियों के परियोजना एवं सेवानिवृत्त कर्मियों को सौंप दिया जाएगा। इससे प्रत्येक को पचहत्तर हज़ार रुपये तक लाभ मिल सकता है, ठीक है। यानी कि प्रत्येक कर्मियों को जो है कि आपका पचहत्तर हज़ार रुपये का भुगतान हो सकता है। यह भी तय हुआ कि कल्याण कोष के ब्याज के राशि से सभी सदस्यों का ग्रुप बीमा कराया जाएगा। इसके लिए विभिन्न बैंकों से प्रस्ताव लिया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। सबसे पहले लाभ देने वाले बैंक के साथ राज्य कार्यालय एवं सभी संघों के प्रतिनिधियों एक एकरनामा किया जाएगा। तभी सभी कर्मियों को ईपीएफ तथा सामाजिक सुरक्षा का लाभ देने की भी मांग की गई है। बैठक में विनोद तिवारी, संजय कुमार दुबे, सिद्दीकी शेख, ऋषिकेश पाठक, सुमन कुमार सिंह आदि उपस्थित थे। तो दोस्तों इतना ही आप लोग को अपडेट दिया गया था इस वीडियो में कि कल्याण कोष से ब्याज जो रिटायर्ड पारा शिक्षक है उनको जो है कि पचहत्तर हज़ार तक का भुगतान मिल सकता है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।